ये सट्टू टास्किंग वाले पूछ रहे हैं, स्वामी जी संबंध बनाने से पहले कुछ ऐसा उपाय बताएं जिससे हमें गोली ना लेनी पड़े, हम नेचुरल ही उसके साथ संबंध बना सकें लंबे टाइम तक। हमें आदत लग चुकी है, हर बार गोली खाकर ही करना पड़ता है, तुम्हारा सत्यानाश हो गया है, गोली खाकर करना पड़ता है, शरीर को बेड़ा गर्क कर लोगे। अगर बिना गोली के काम नहीं चलता है तो ये समझ लो कि तुम बुढ़े हो गए अंदर से, ये समझ लो कि अब तुम्हारा बेड़ा गर्क हो चुका है, शरीर किसी काबिल नहीं हो गया। ये तो ऐसे है कि गोली खा और काम चलेगा, गोली नहीं खाई तो काम नहीं चलेगा, तो इसका मतलब जवानी आपकी गई हाथ से निकल। इसे आज से बंद कर दो, वरना इसकी ऐसी आदत पड़ जाएगी कि किसी दिन हार्ट अटैक से मरोगे। अब अगर बचना चाहते हो तो अब जो मैं नुस्खा बता रहा हूं इसको करना शुरू करेगा, लेकिन टाइम लगेगा, ठीक हो जाओगे। शतावर लेना है, सफ़ेद मूसली लेनी है और अश्वगंधा लेना है, तीनों बराबर बराबर ले लेना, ढाई ढाई सौ ग्राम। तीनों को कूट के पीस के अच्छे से पाउडर बना लेना। एक चम्मच सवेरे, एक चम्मच शाम को गर्म दूध के साथ लेना है। और दूध में एक काली मिर्च के बराबर sanyasi ayurveda की शुद्ध शिलाजीत मिला लेना और उसमें चौथाई चम्मच हल्दी मिला लेना। उसके साथ सुबह शाम इसको खाना शुरू कर दो। भगवान ने चाहा तो तुम पूरी तरह से ठीक हो जाओगे, लेकिन इसमें दो महीने कम से कम लगेंगे आपको नेचुरल ताकत बिल्ड करने में। ये मत समझना कि तीन दिन खाया स्वामी जी अभी तो कुछ हुआ नहीं, ये तुम्हारी कमजोरी बहुत लंबी चलती आ रही है, जो बचपन में गलत काम किए हैं और शरीर को कंडम कर लिया, ऊपर से एलोपैथिक दवाइयाँ खानी शुरू कर दी, ऊपर से तुम लोगों ने गोलियां खा खा के काम चलाना शुरू कर दिया, ये शरीर कंडम होता जा रहा है। अब शरीर को दोबारा रिकवरी करानी है, ayurveda के माध्यम से हो सकती है, लेकिन जो मैं कह रहा हूँ इस तरीके से चलोगे तो आपका शरीर जो है बच जाएगा और वैवाहिक जिंदगी भी बच जाएगी और आगे भी आपका शरीर ठीक रहेगा, शीघ्र पतन भी नहीं होगा, जोश भी आएगा, जवानी भी रहेगी और आप फिट भी हो जाओगे। लेकिन आगे से कोई भी अपने हाथों से गलत काम मत करना, कोई भी ऐसी चीज़ मत करना और कोई भी दवाइयों का सहारा मत लेना, वरना काम खराब हो जाएगा। जो मैंने आपको आयुर्वेदिक तरीका बताया आप इसे घर पर ही कर लेना, परमात्मा ने चाहा तो आपका भला होगा, आप ठीक हो जाओगे।
Sanyasi Ayurveda.